नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि भारतीय Currency के ऊपर क्या माँ लक्ष्मी जी और गणेश जी की फोटो लगाई जा सकती है। ये बात मैं नहीं बोल रहा हूँ, जो दिल्ली के चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल जी, उनके द्वारा ऐसा बयान दिया गया प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान। उन, उनके द्वारा ये कहा गया कि जो भारतीय जो नोट हैं उनके ऊपर माँ लक्ष्मी जी और भगवान गणेश जी की फोटो लगाई जाए ताकि देश में समृद्धि आ सके। अब जैसे ही इन्होंने ये बयान दिया, ऑब्वियसली अपोजिशन होगी, चाहे वो बीजेपी होगी चाहे वो कांग्रेस होगी, सब ने इस बयान को क्रिटिसाइज किया। और हम ये भी जानेंगे कि जो अरविंद केजरीवाल जी हैं, इतने पढ़े लिखे आईआईटीएन हैं, ias का पेपर क्लियर किया, आईआरएस थे, उनके द्वारा ऐसा बयान देना, तो उन्होंने अपना क्या तर्क दिया, क्या लॉजिक दिया इस बयान के पीछे, तो उसको भी हम जानेंगे। और काफ़ी सारे लोग जो हैं या पॉलिटिशियन जो हैं इस बयान को ऐसे ले रहे हैं कि ये जो बयान दिया गया है वो एक पर्टिकुलर कम्युनिटी यानी ऑब्वियसली हिंदू कम्युनिटी को रिझाने के लिए ये बयान दिया गया। क्यों? क्योंकि अभी आने वाले टाइम में नवंबर में ही गुजरात के अंदर इलेक्शन है, तो उस इलेक्शन को देखते हुए ऐसा बयान दिया गया। और क्या अरविंद केजरीवाल नहीं ऐसा कोई बयान दिया, किसी और नेता ने भी दिया, वो भी हम जानेंगे। खैर, साथ ही साथ सबसे इंपॉर्टेंट जो हमारा आ जाता है इनके अलावा कि भारत में जो Currency है उसका डिजाइन कैसे होगा, उसका डायमेंशन कितना होगा, उसका कलर कैसा होगा, नोटों की संख्या कितनी होगी, ये डिसाइड कौन करता है, कैसे डिसाइड करता है, कैसे नोट छपते हैं, इन तमाम चीज़ों को भी हम जो है इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो अभी जैसे कि जो पार्टी प्रमुख हो गए अरविंद केजरीवाल, उनके साथ साथ काफ़ी सारे नेताओं ने भी बुधवार को ये कहा था सरकार को, जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, कि समृद्धि लाने के लिए जो भारतीय जो Currency है उनके ऊपर देवी लक्ष्मी जी और भगवान गणेश जी की वो तस्वीर लगाई जाए। तो ये तो उनके बयान हो गए, काफ़ी सारे मीडिया हाउसेस ने ऑब्वियसली इसको तो कवर करना ही था, काफ़ी ज़्यादा एक क्रिटिसिज्म का भी या फिर कहें कि एक कंट्रोवर्सी भी बहुत ज़्यादा उस वक्त रही थी। तो हम ये जानेंगे कि बैंक नोट कौन तय करता है कि बैंक नोट या जो सिक्के हैं वो कैसे दिखेंगे, भारतीय मुद्रा यानी जो Currency इंडियन Currency, उसका डिजाइन और उसके रूप में बदलने की प्रक्रिया क्या होती है। फिलहाल उससे पहले हम जान लेते हैं कि जो अरविंद केजरीवाल है, जैसे इनको एंटी हिंदू का एक टैग दे दिया गया, क्योंकि दिल्ली के अंदर इन्होंने पटाखे जलाने से लेकर जो एक कहा था कि छः महीने की सज़ा हो जाएगी, आपके ऊपर फाइन लगाया जाएगा, तो एक तरीके से इनको एंटी हिंदू का टैग दिया जा रहा था। तो यहाँ पर इंडियन एक्सप्रेस के द्वारा इनके बारे में कुछ बताया गया कि इन्होंने टाइम टाइम पर कब सेंट्रल गवर्नमेंट को या फिर वो एक हिंदू हैं इस चीज़ को प्रूफ करने के लिए उन्होंने क्या-क्या कदम उठाए। जैसे 2019 के अंदर हमारे देश में 370 आर्टिकल जो हटाया गया था जम्मू कश्मीर से, उनका इन्होंने समर्थन किया था। फरवरी 2020 में ही डिक्लेयर that जो वो हैं, मतलब कि जो अरविंद केजरीवाल जी हैं वो हनुमान भगत हैं और बहुत बड़े हनुमान भगत हैं। वो हनुमान चालीसा का पाठ भी करते हैं। जब वो क्या होते हैं कि बहुत ज़्यादा डिप्रेस हो जाते हैं या फिर उनको अपने मन को शांत करना होता है या फिर जब उनके खिलाफ एंटी हिंदू के नारे उठते हैं। 2021 में इन्होंने कहा था कि स्कूल के अंदर कट्टर देशभक्त होने चाहिए, इसलिए उन्होंने स्कूल में पेट्रोटिज्म की क्लास जो है वो इंट्रोड्यूस करवाई थी, देशभक्ति की क्लास जो है वो इनको शुरुआत कराई थी। अब मार्च 2021 में इन्होंने असेंबली यानी दिल्ली असेंबली के अंदर कहा था कि वो दिल्ली को एक राम राज्य बनाना चाहते हैं। 2021 में इन्होंने फ्री यात्रा कही थी, जो सीनियर सिटीजन्स हैं दिल्ली के, वहाँ पर जब दिल, राम मंदिर कंप्लीट हो जाएगा तो वहाँ पर क्या है, जो सीनियर सिटीजन है उनको फ्री यात्रा दी जाएगी। नवंबर 2021 में अरविंद केजरीवाल जी के द्वारा और जो उनके कलीग है उनके द्वारा क्या था, दिल्ली से दिल्ली के अंदर दिवाली के लिए ग्रैंड पूजा जो है वो आयोजित की गई थी, जो अयोध्या के राम मंदिर के तरीके से दिखने वाला एक तरीके से हम स्ट्रक्चर बनाया गया था। और 2022 में उन्होंने प्रॉमिस भी किया है गुजरात में अगर वो इलेक्शन जीत कर आते हैं तो फ्री में क्या करवाएंगे, यात्रा करवाएंगे जो सीनियर सिटीजन है राम मंदिर की, अगर वो इलेक्शन जीत के आते हैं। तो यहाँ पर the Indian express के द्वारा काफ़ी सारी चीज़ें बोली गई हैं कि वो एक कभी एंटी हिंदू नहीं है, वो हिंदू समर्थक भी हैं। खैर ये आप लोगों के सामने पॉइंट ऑफ व्यू मैंने उनका रखा है। साथ ही साथ उनका जो तर्क था कि भाई हमें जो बैंक नोट्स हैं उनके ऊपर भगवान श्री गणेश जी और माता लक्ष्मी जी की फ़ोटो लगानी चाहिए, वो इसलिए इन्होंने कहा था कि देखिए इंडोनेशिया का जो नोट है वहाँ पर आप देखेंगे तो बीस हज़ार के नोट के ऊपर श्री गणेश जी की फ़ोटो लगी हुई है। तो उन्होंने इसको कहते हुए कि एक ऐसा देश इंडोनेशिया जहाँ पर 85% से भी ज़्यादा मुस्लिम जो मेजोरिटी है, वहाँ पर आप देखेंगे बीस हज़ार की करेंसी के ऊपर श्री गणेश जी की फ़ोटो लगी हुई, तो हम क्यों नहीं लगा सकते। तो एक इनका ये भी था। और हम ये मैंने आपके सामने लेकर आया हूँ, एक्चुअल में इंडोनेशिया का ही नोट है जिसके ऊपर बीस हज़ार के नोट के ऊपर श्री गणेश जी की फोटो लगी हुई है। इवन अगर आप इंडोनेशिया की टूरिज्म इंडस्ट्री को आप देखते हैं, जो उनकी सेंट्रल गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर कहेंगे जो उनकी गवर्नमेंट के द्वारा प्रमोट की जाती है, वहाँ पर आप देखेंगे श्री गणेश जी या फिर वहाँ पर इंडोनेशिया के अंदर महाभारत, रामायण, इन सब की कथाएं बच्चों को सुनाई जाती हैं इस देश के अंदर। और यहाँ पर इसके बारे में अगर आप लोगों को बताएं कि क्या कहानी है जो गणेश जी जो हैं वो यहाँ पर इनके नोट के ऊपर है, तो देखिए 1997 के अंदर पूरे एशिया में लगभग सभी की जो करेंसी है वो औंधे मुंह गिर रही थी, मतलब बहुत ज़्यादा उनकी करेंसी गिर रही थी।
अर्थव्यवस्था, इकोनॉमिक जो है वो एकदम लड़खड़ा गई थी। 1997 की बात है। लेकिन इंडोनेशिया के वित्त मंत्री ने वहाँ पर एक सलाह दी थी कि अगर हमें हमारी करेंसी को बचाना है तो हमें क्या करना चाहिए, हमें श्री गणेश जी की फोटो जो है हमारी करेंसी पे लगा देनी चाहिए। और वहाँ पर, और उस वक्त इंडोनेशिया करेंसी नहीं गिरी थी। फिर यहाँ पर वित्त मंत्री के द्वारा ऐसा बयान देना, फिर इसके द्वारा ये बयान दिया और इसके बाद इंडोनेशिया ने ऐसा ही किया और अपने जो ये डिवैल्यूएशन हो रही थी इससे छुटकारा पाने के लिए उन्होंने क्या किया, करेंसी के ऊपर श्री गणेश जी का, गणेश जी की इन्होंने फोटो लगा दी। और इंडोनेशिया को करेंसी का डिवैल्यूएशन का सामना करना तो नहीं पड़ा था, मतलब इतना नहीं करना पड़ा था जितना वहाँ के जो आसपास के देशों को करना पड़ रहा था। और तब से इनके लोगों में एक आस्था बन गई। और इवन जो यहाँ की जो सेना है वो तो भगवान हनुमान जी को मतलब एक तरीके से अपना गुरु मानते हैं। तो ये तो बहुत ज़्यादा हिंदू देवी देवताओं को अपने जो संस्कृति है गवर्नमेंट के अंदर उन्होंने शामिल किया। तो इस सब चीज़ को देखते हुए अरविंद केजरीवाल का ये बयान दिया गया था। क्या अरविंद केजरीवाल ने ऐसा बयान दिया? ऐसा नहीं है। आप जो वित्त मंत्री है निर्मला सीतारमन, उनके द्वारा जैसा बयान दिया गया कि देखिए रुपया गिर नहीं रहा, डॉलर मजबूत हो रहा है, तो इस तरीके के बयान जो है वो देते आ रहे हैं। अभी आप देखेंगे आने वाले टाइम में कहा जा रहा है कि जो डॉलर है वो 83.5 जो है वो वहां तक पहुंच जाएगा रुपए के मुकाबले, मतलब कि तिरासी चौरासी रुपए जो है वो एक डॉलर की कीमत होएगी। केवल भारत का ही रुपया नहीं, बहुत सारे देशों के रुपए गिर रहे हैं। क्यों गिर रहे हैं? क्योंकि आप देख रहे हो जैसे एक लिमिटेड जो है, देखिए 40% व्यापार जो है पूरी दुनिया के अंदर डॉलर के अंदर होता है। अब आप यूक्रेन और रशिया का वॉर देख लीजिए। अब ये जो वॉर हो रहा है जिसके कारण लिमिटेड रिस्ट्रिक्शन, मतलब कि लिमिटेड व्यापार हो गया, रिस्ट्रिक्शन लगा दी गई है रशिया और चाइना के खिलाफ। तो एक तरीके से समझ लिए कुछ देश इनसे अगर व्यापार करेंगे तो उनको सैंक्शन झेलने पड़ेंगे यूएसए के। तो इसके करके एक लिमिटेड व्यापार होने लगा है, लिमिटेड व्यापार होने लगा है। तो ज़्यादातर जो लोग हैं वो डॉलर के ऊपर डिपेंडेंट हो रहे हैं। लोग क्या कह रहा हूँ, देश जो है वो डॉलर के ऊपर डिपेंडेंट हो रहे हैं। अब डॉलर के ऊपर डिपेंडेंट हो रहे हैं, इसके चलते डॉलर का भाव बढ़ रहा है। तो यहाँ पर कहना तो वित्त मंत्री के द्वारा ये चाहिए था कि देखिए डॉलर का, डॉलर के ऊपर डिपेंडेंसी लोगों की ज़्यादा बढ़ रही है, इसलिए वो महंगा होता जा रहा है। है खैर, अब एक तरीके से जो बयान दिया गया है अरविंद केजरीवाल जी का, वो यहाँ पर देखा जा रहा है कि नवंबर में चुनाव होने वाले हैं गुजरात में। अब एक और भी है कि गुजरात के अंदर 85% जो आबादी है वो हिंदू है और वहाँ पर मुस्लिम जो है वो 10% से कम है। तो ये सब चीज़ें क्यों की गई? ये इसलिए किया गया कि मैं नहीं बोल रहा हूँ, ये जितने भी न्यूज़ सोर्स हैं उनके द्वारा जो मैंने न्यूज़ कलेक्ट किए वहाँ पर ये सब चीज़ें बोली गई थी। तो एक आप लीडर हैं या आप लीडर क्या, आप मिनिस्टर हैं, आम आदमी पार्टी के जो मिनिस्टर हैं उनका नाम है राजेंद्र पाल गौतम।
उनके द्वारा अभी हाल ही में कहा गया कि जो लोग हैं वो भगवान जो मतलब कि हिंदू देवी देवता हैं उनकी पूजा वो ना करें। इसके चलते उन्होंने क्या कहा अपने ट्विटर हैंडल पर, चलो बुद्ध की ओर मिशन जय भीम बुलाता है। और इसके चलते उन्होंने दस हजार से भी ज़्यादा जो लोग हैं उनको कहा कि उन्होंने बुद्ध धर्म को अपना लिया है। जैसे ये चीज़ आई, ये न्यूज़ वायरल होती है तो वहाँ पर आम आदमी पार्टी को क्रिटिसिज्म मिलना स्टार्ट होता है। अब आने वाले टाइम में इलेक्शन, और गुजरात में ये चीज़ तो बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है, वहाँ पर लोगों के सेंटिमेंट इससे बहुत ज़्यादा इफेक्ट हो रहे हैं। तो इससे पहले ये देखिए, इफेक्ट होने से पहले ये जो लीडर है, मतलब कि जो मिनिस्टर है राजेंद्र पाल गौतम, इन्होंने अपना इस्तीफा दे दिया था। ये दूर हट गए थे कि भाई मेरी वजह से पार्टी को कोई नुकसान ना हो, मैं इससे हट रहा हूँ। ये हट भी गए। लेकिन ये जब चीज़ें जो हैं वो गुजरात के में, गुजरात में बहुत ज़्यादा चल रही हैं, इसको चलते अब काफ़ी सारे लोग इसको पॉलिटिकल स्टंट भी मान रहे हैं कि जो अरविंद केजरीवाल जी हैं वो वहाँ की जनता को मनाने के लिए एक इन्होंने एक हिंदू कार्ड यहाँ पर खेला है। तो ये तमाम बातें हो जाती हैं। अब हम मेन मुद्दे पे आते हैं कि जो RBI है और जो गवर्नमेंट है वो कैसे काम करती है, कैसे डिसाइड करती है कि जो बैंक नोट हैं वो कैसे होंगे, उनका डिज़ाइन कैसा होगा, इन तमाम चीज़ों को हम यहाँ डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिए, बैंक नोट हो गए या सिक्कों के डिज़ाइन हो गए, इनके अगर आपको रूप बदलना है, इनका फॉर्म बदलना है, तो यहाँ पर RBI और केंद्र सरकार ये दोनों ही तय करेंगे, कोई एक तय नहीं करेगा, दोनों के द्वारा ये काम किया जाएगा। Currency नोट के डिजाइन में किसी भी तरह का बदलाव जो है वो RBI के सेंट्रल बोर्ड के द्वारा, भाई RBI ने अपनी रिकमेंडेशन दी कि मुझे इस नोट में ये फेरबदल करना है, ये जो रिकमेंडेशन है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास जाएगी, सेंट्रल गवर्नमेंट अपनी मंजूरी दे देती है, तो वहां पर क्या है वो सब चीजें वहां पर लागू हो जाती हैं। और सिक्कों में भी जो सिक्कों का डिजाइन है वहां पर देखिए, सिक्कों के डिजाइन में केंद्र सरकार के पास विशेषाधिकार है, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। बैंक नोट है, बैंक नोट पे ज्यादा प्रभाव आप देखेंगे तो RBI का है, और सिक्कों के ऊपर आप देखेंगे तो पूरा कंट्रोल ही सेंट्रल गवर्नमेंट का आपको मिलता है। अब सेंट्रल गवर्नमेंट की भूमिका क्या रहती है इसके अंदर, जो बैंक नोट छपाई है वहां पर देखिए, केंद्रीय बैंक जो सेंट्रल बैंक है उनकी एक इंटरनल कमेटी या एक इंटरनल वर्क वो करते हैं डिजाइन के ऊपर, और वो डिजाइन उन्होंने अपने इंटरनली उन्होंने बना लिया, अरे कहाँ गया, हाँ, वो डिजाइन उन्होंने बना लिया, उस डिजाइन को वो लेकर RBI के सेंट्रल बोर्ड के पास जाते हैं। अब सेंट्रल बोर्ड को वो डिजाइन पसंद आ गया, सेंट्रल बोर्ड क्या करती है, देखिए भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम 1934 का सेक्शन है 22, जहां पर RBI को भारत में बैंक नोट जारी करने का एकमात्र यानी सोल राइट उनको दिया जाता है।
अब यहाँ पर जो ये डिजाइन बनाया गया सेंट्रल बोर्ड के पास आया, इनके पास वो पावर है सेक्शन 22 के तहत। अब यहाँ ये जो डिजाइन जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट, यहाँ साथ ही साथ एक सेक्शन, ये जो एक्ट है ये सेक्शन 22 तो इसने पावर दे दी RBI को, वहीं सेक्शन 25 ये कहता है कि बैंक नोट का जो डिजाइन है, उसका जो फॉर्म है, उसकी जो मटेरियल है वो ऐसी होनी चाहिए कि भाई जो RBI के जो सेंट्रल बोर्ड के द्वारा जो सिफारिशों पर विचार करने के बाद केंद्र सरकार ने उसे अपनी मंजूरी दी हो। मतलब कि इनके इंटरनल जो एक जो कमेटी है या फिर कहें कि इंटरनल जो इंटरनली जो वर्क किया RBI ने, वो सेंट्रल बैंक के पास, मतलब कि सेंट्रल बोर्ड के पास गए, डिजाइन उन्होंने अप्रूव कर दिया, सॉरी। अब सेंट्रल बोर्ड जो है ये डिजाइन लेके सेंट्रल गवर्नमेंट के पास गई, इन्होंने ये अप्रूव कर दिया, तब जाके वो नोट जो है वो छपेगा। तो ये ऐसे काम करते हैं। इनके पास पावर है सेक्शन 22 के पास, इनके पास पावर है सेक्शन 25 की। तो ये यहां पर इस एक्ट के तहत ये काम करते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक को जो यहां पर करेंसी मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी दी जाती है। देखिए वो तो ऑब्वियसली करेंसी रिस्पॉन्स नहीं, यहाँ पर ये कैसे होता, करेंसी मैनेजमेंट के पास रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि करेंसी को मैनेज कैसे किया जाए भारत के अंदर। अब इसको भी इसको भी हम बहुत अच्छे से समझने वाले हैं, ये वर्क कैसे करता है करेंसी मैनेजमेंट का। अब देखिए भारतीय रिजर्व बैंक की एक वेबसाइट के अनुसार विभाग में बैंक नोटों का डिजाइन, ये जो विभाग है बैंक नोटों का डिजाइन कैसे होगा, बैंक नोट या फिर जो कॉइन है उनको कितना मार्केट के अंदर उतारना है, इस डिमांड को उनको समझना है। साथ ही साथ पूरे मार्केट या पूरे देश के अंदर जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो स्मूथ रहे, ऐसा नहीं है कि मारा मारी नोट ही नहीं है, सिक्के ही नहीं है, तो इस चीज़ को भी पूरी कंट्री के अंदर ये देखना है कि स्मूथ डिस्ट्रीब्यूशन हो रहे। साथ ही साथ जो अनफिट नोट है या अनकरंट कॉइन है जो अब चल नहीं रहे सर्कुलेशन के अंदर, उनको वापस लेना और बैंक की बैंक नोट की जो इंटीग्रिटी उसको बनाए रखना, ये सारे काम इनके द्वारा किए जाते हैं। यदि किसी करेंसी का डिजाइन में अगर बदलना हो तो विभाग डिजाइन पर काम करता है और इसे RBI को प्रस्तुत करता है और केंद्र सरकार की कि इसकी अनुशंसा करता है, मतलब कि वो मंजूरी देता है और अंतिम मंजूरी मिलते ही ये सब चीज़ें मतलब नोट जो है वो छपाई स्टार्ट हो जाती है। अब सिक्कों की ढलाई पर आ जाते हैं। देखिए सिक्का अधिनियम 2011 केंद्र सरकार को विभिन्न मूल्य वर्ग के सिक्कों के डिजाइन करने और उनको ढालने की शक्ति देते हैं। केवल केंद्र सरकार के पास ही है ये पावर कि वो सिक्का कितने सिक्के छपेंगे, अब कितने सिक्के छपेंगे ये केंद्र सरकार डिसाइड करती है, लेकिन इनको रिकमेंडेशन तो RBI ही देता है। RBI कैसे देता है?
RBI ऐसे देता है क्योंकि RBI के पास हर साल जो है वो एक तरीके से रिपोर्ट वो तैयार करता है कि पूरे देश में कितने सिक्कों की मांग है। अब ये जो मांग है, ये जो रिपोर्ट है वो केंद्र सरकार को सौंपी जाती है। केंद्र सरकार फिर उस हिसाब से इतने सिक्कों को आ, मतलब कि मंजूरी दे देता है। अब डिज़ाइन कैसे होगा, कितनी डिनोमिनेशन होंगी, मतलब कितनी डिनोमिनेशन, पाँच रुपये का, दो रुपये का, एक रुपये का, तो दस रुपये का, बीस रुपये का सिक्का, तो ये सब चीज़ें कौन तय करेगा? ये केंद्र सरकार तय करेगी। मुरा भारत के अंदर आप देखेंगे मुंबई, हैदराबाद, कोलकाता, नोएडा भारत सरकार के स्वामित्व वाली चार टकशालाओं में सिक्के ढाले जाते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे नोएडा हो गया, मुंबई हो गया, हैदराबाद हो गया और कोलकाता हो गया। और बाकी आप देखेंगे ना देवास हो गया, नासिक हो गया, मैसूर हो गया, सालबोनी हो गई, यहाँ पर नोटों की छपाई की जाती है। क्लियर हुआ? अब मुद्रा प्रबंधन यानी करेंसी मैनेजमेंट ये कैसे करते हैं? देखिए RBI और केंद्र सरकार जो है वो RBI जो कंसल्टेट करती है सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ और जो भी स्टेक होल्डर्स हैं, मतलब कि जिससे पर, जिनको ऊपर प्रभाव पड़ता है, उनके साथ कंसल्टेट करेगी, उनके साथ विचार विमर्श करेगी। फिर वो एस्टिमेट करेंगे कि इतनी क्वांटिटी में बैंक नोट जो है वो देश में भी ज़रूरत है। हर ईयरली मतलब कि मतलब डिनो, डिनोमिनेशन वाइज भी होता है और हर साल होता है कि कितने रुपए के जो नोट है, यानी दस रुपए का जो नोट है उसकी कितनी ज़रूरत है, बीस रुपए के नोट की इसकी कितनी ज़रूरत, ये सब चीज़ें जो है वहाँ पर डिसाइड की जाती हैं। फिर इसके बाद अपने इन्होंने डिसाइड करने के बाद जो भी करेंसी प्रिंटिंग जो भी है हमारे देश के अंदर, जो मैंने आप लोगों को अभी दिखाई, वहाँ पर ये सब चीज़ों को रिक्वायरमेंट पूरा करने के लिए मांग पत्र जारी किया जाता है। अपनी स्वच्छ नोट नीति के अनुसार RBI जो है वो जनता को अच्छी क्वालिटी वाले बैंक नोट प्रदान करती है। प्रचलन से वापस प्राप्त होने वाले बैंक नोटों की जांच करती है कि भाई अब अप्रचलित है, अब लगता है कि ये जो नोट है वो फिट है तो वापस उसको सर्कुलेशन में डाल दी जाती है, जबकि गंदे और फटे नोटों को नष्ट कर दिया जाता है। अब भारत में दो करेंसी प्रिंटिंग जो प्रेस हैं, एक नासिक और देवास, जो भारत यानी पूरी की तरीके से गवर्नमेंट ऑफ India के द्वारा उनको मतलब मैनेज किया जाता है, स्वामित्व वाली कंपनी है, गवर्नमेंट कंपनी ऐसे समझ लो। और दो अन्य मैसूर और सालबोनी, भारतीय रिजर्व बैंक नोट मुद्रण लिमिटेड की एक स्वामित्व वाली एक सहायक यानी सब्सिडरी कंपनी होगी। भारत के अंदर अभी हाल ही में दस रुपया, बीस रुपया, पचास, सौ, पाँच सौ और दो हज़ार के बैंक नोट जारी किए जाते हैं। वहीं दो रुपए के, पाँच रुपए के नोट भी हमारे देश में चलते हैं, लेकिन उनको अब जारी नहीं किया जाता। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो नोट कोई लेगा नहीं, मतलब वो लीगल टेंडर, लीगल टेंडर के अंदर वो सब चीज़ें चलती हैं, वैध माना जाएगा। वहीं अगर एक रुपए का नोट अगर आप लेके जाते हैं तो वो भी लीगल टेंडर के अंदर ही माना जाएगा। कोई भी आपसे ऐसा नहीं कहेगा ये नोट अब भारत सरकार छाप नहीं है, यानी कि RBI छाप नहीं रही है तो हम ये नोट नहीं लेंगे, तो वो नहीं ऐसा कर सकता।
इसके अलावा जो जारी किए गए जो नोट हैं उनके टाइप्स की अगर हम बात करें तो देखिए सबसे पहले भारत के अंदर अशोक स्तंभ नोट आए थे। स्वतंत्र भारत का जो जारी पहला नोट था वो 1949 में एक रुपए का नोट था। मौजूदा डिजाइन के अंदर वहां पर उस वक्त ब्रिटिश के सम्राट का चित्र हटाकर वहां पर जो आप देखते हैं सारनाथ में अशोक स्तंभ की जो शेर राजधानी का जो प्रतीक था उसके साथ उसको बदल दिया गया था। वाटर मार्क भी वहां पर लगाया गया था। फिर उन्नीस सौ छियानवे के अंदर महात्मा गांधी, जिसे शॉर्ट फॉर्म में एमजी श्रृंखला जो है सीरीज जो है वो स्टार्ट कर दी गई। इस श्रृंखला के सभी बैंक नोटों में अशोक स्तंभ की को वहां से हटाते हुए उसके स्थान पर क्या कर दिया गया, महात्मा गांधी को लगा दिया गया था। अब महात्मा गांधी की फोटो जो है वो लेफ्ट साइड लेके गई, वाटर वाटर यहाँ पर देखिए, यहाँ पर वाटर मार्क लगा दिया गया, यहाँ पर अशोक स्तंभ इसके साथ में रख दिया गया। और 2005 में 2005 में 10 रुपये, 20 रुपये, 50, 100, 500, 1000 इन सब के जो करेंसी थी, इन सब के डिनोमिनेशन के ऊपर अब एमजी श्रृंखला जो वो स्टार्ट कर दी गई थी। इसके अलावा जो इसके साथ ही साथ कुछ नई विशेषताएं, सुरक्षा, सिक्योरिटी यहाँ जो है वो ऐड की गई थी। 1996 में जो एमजी श्रृंखला स्टार्ट हुई थी, यहाँ पर इस श्रृंखला में 500 और 1000 के नोटों को 8 नवंबर 2016 को आपको पता है डीमोनेटाइजेशन किया गया था, जिसके तहत इन नोटों को बंद कर दिया गया था, वापस ले लिया गया था। अब नई श्रृंखला आती है हमारे देश में 2016 में, तो एक नई महात्मा गांधी न्यूज सीरीज 2016 है वो लॉन्च की जाती है। अब महात्मा गांधी के साथ साथ हमारे हमने देखा कि हमारे नोटों में जो सांस्कृतिक विरासत है, वैज्ञानिक उपलब्धियां जो हमने हासिल की हैं, उनको उजागर करते हैं। इनका डायमेंशन कम रखा गया, ये नोट अधिक वॉलेट फ्रेंडली हो गए क्योंकि डायमेंशन कम है, नोट ज़्यादा बड़े नहीं हैं। पहले आप देखेंगे तो यहाँ पर वो ये अशोक का सारनाथ स्तंभ हुआ करता था, लेकिन अब क्या किया गया, यहाँ पर महात्मा गांधी, ये पुराने नोट थे, लेकिन अब नए नोटों में तो बीच में आप देखते हैं तो सेंटर में एक तरीके से महात्मा गांधी जी की फोटो यहाँ लगाई गई है, अलग ही डिजाइन कर दिया गया एज कंपेयर टू जो पिछले नोट थे, तो ये कर दिया गया। तो यहाँ पर जो ये 2000 रुपये का जो नोट है, हमने पहली बार हमारे देश में इंट्रोड्यूस किया गया 8 नवंबर 2016 को हमने देखा ये, जैसे इसकी थीम रखी गई थी, मंगलयान की थीम थी इसमें यहाँ पर। इसके बाद हमने देखा 500, 200, 100, 50, 20, 10, ये तो अब हर एक बैंक नोट को अब नए तरीके से पेश किया गया है और सब पर ही आप देखेंगे महात्मा गांधी न्यूज सीरीज जो है वो लॉन्च है उनके ऊपर। साथ ही साथ वहाँ पर आप देखेंगे हमारे देश की सांस्कृतिक विरासत की अलग अलग वैज्ञानिक उपलब्धियाँ भी वहाँ पर जो है वो, जैसे मंगलयान जैसे यहाँ पर कहा गया, किसी के पीछे अलग ही जो हमारे देश की विरासत है वो वहाँ पर आप देखेंगे वो उसको छपी हुई मिलती हैं। तो ये हो गया आपके सामने आज का टॉपिक कि भारत में बैंक नोट की छपाई कौन करता है, कैसे वहाँ पर सैंक्शन लग सैंक्शन जो है वो पावर देता है RBI को या सेंट्रल गवर्नमेंट को। सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो सिक्कों की छपाई कर सकती है, लेकिन बैंक नोट की छपाई जो है वो RBI के सेंट्रल बोर्ड के द्वारा की जाती है। करेंसी मैनेजमेंट कैसे होता है, इन तमाम बातों को मैंने अच्छे से समझाने की कोशिश की है। समझ में आया तो मुझे कैसे बता सकते हैं, ऑब्वियसली वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके।
पीडीएफ के लिए मैं आपको लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.